हेलो इस्टूडेंट गुट इनिंग टू आफ यू आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है इस ऑनलाइन वीडियो के अंतरगत हम लोगों का इंटरफेस बहुत दिनों बात हुरा है क्योंकि इधर पुरा जो हमारा वर्ड है वह क्रोना के चलते जिसे क्लोबल डिजास्टर भी घुसित कर दिया गया है तो इसको लेके हम लोग ने एक त्यार अपनाया है कि हम लोगों हम लोग जो है है जो हमारा टुएल्ड का सिलेवर्स है अब किई ने उसको ऑनलाइन के दौरा समझे है ऑनलाइन के दौरा उसपर कभर करें और ग्जाब में हमस्कूल करता है तो इसी बात को लेते वे हम लोगों ने यह online class से स्टर्ट किया है और मैं जो especially आप लोगों की chemistry बताऊंगा और chemistry में जो organic portion है या पूरे chemistry का बहुत ही important portion होता है अगर आपको इस पर concept आ गया तो आप इसमें अच्छे से अच्छे score कर सकते हो और अच्छे marks इसमें आप ला सकते हो तो हम लोग जो है आज से start करते हैं Organic Chemistry और बहुत अच्छे से बहुत ही details में जाकर इसको हम लोग समझने की कोशिस करेंगे और इस पर मेहनत फेरेंगे स्टार्टिंग में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी आप लोगों को पैसेंस रखना है मैं यह पूरे details में जाके बताऊंगा और मेरा यह कोशिस रहेगे कि आपको concept आजाए Organic का आप कोई भी बोड़ बोड़ और कोस्चन आ जाए उसको आप बना लो अच्छे से नंबर ला लो तो हम लोग स्टार्ट करते हैं chemistry chemistry जिसकों हिंदी में बोला जाता है रसायन सास्त रसायन सास्त तो मैं फूरा थियोरी आपको बताते चलूंगा एक्जांपल बताते चलूंगा और आप लोगों के पास किताब तो होगा है किसी भी फैब्लिकेशन का आप एक खिदाब ले लो आप एक बुक ले लो और साथ में आप एक्सरसाइज करते चलो और इस कंसेप्ट का फैदा हमें तब मसूस होगा जब हम प्रॉब्लेम करेंगे अगर आपसे प्रॉब्लेम नहीं हो पा रहा है मतलब और गेनिक केमिस्ट्री में आपने कुछ नहीं सीखा तो अगर आपको क्रों बनाने आ रहा है जो मैं इसका रहा है इसका मतलब है आपको और केमिस्ट्री समझ में आ तो मैं बताते चलूंगा और साथ में आप लोगों को problem भी करना है मैं कुछ problem जो important problem होंगे उसको board पे भी करूँगा और आपको बकायदा उसको notes में बना लेना है तो आप एक इसके लिए organic chemistry जो है इसके लिए आप एक अलग copy ले लो और separate इसको बनाते चलो उसी में problem बनाते चलो और जो रहा बात book का book में जो भी problem है जो भी exercise है उसको आप एक अलग book ले लो और उसमें बनाओ तीसरी बात कि जितना भी important reaction है chemistry में अगर chemistry में आपने reaction नहीं लिखा मतलब organic chemistry में आपने कुछ नहीं लिखा तो पहला तो बात यह है कि आपको जो मैं important reaction बनाओंगा यहाँ पे उसको मैं VVI लिखवाते चलूँगा और आपको उस पे ज़्यादा focus करना है जो भी हमारे पास important reaction है उसको आपको ज़्यादा focus करना है और जितना भी नाम type का reaction आएगा जो बहुत important होता है एक चाम में mostly वहीं question पूछा जाता है जो नाम type का reaction है जैसे आगे चल के आपको उर्ज reaction मिलेगा आपको फेलंग स्टेन reaction मिलेगा आपको गैटर मेहन reaction मिलेगा तो जितना नाम type का reaction है इसको आपको अलग book में एक जगा separately लिखना है अलग किताब में एक जगा आपको separately लिखना है तो हम लोग इस्टार्ट करते हैं chemistry अब जैसे हम लोग उने 11 पे डिसकस किया था कि पूरे chemistry को जो है तीन portion में divide किया जाता है और पहला portion जो है वहा होता है भातिक रसाएं दूसरा portion जो होता है वहा होता है और गेनिक यानि की कार्वानिक रसाएं और तीसरा portion आपके पास जो है वहा होता है इन और गेनिक केमिस्ट्री यानि आकार्वानिक रसाएं तो हमें जो अभी बात करना है वहा बात करना है और गेनिक केमिस्ट्री के बारे में जिसे हम लोग ने कारवानिक रासायन लिख रहा है तो हम सबसे पहले इसको तीन पॉर्शन में बाड़ते हैं पहला पॉर्शन जो है वह होता है फीजिकल केश्ट्री भावतिक रासायन भावतिक रासायन रसायन दूसरा पॉर्शन जो है अपने पास और गेनिक केमिस्ट्री कारवनिक रसायन करवनिक रसायन और थार्ड नास्ट पॉर्शन जो है वह है अपने पास और गेनिक केमिस्ट्री इन और गेनिक केमिस्ट्री और कारवनिक और कारवनिक रसायन देखिए स्टुडेंट हमने सबसे पहले केमिस्ट्री को तीन पॉर्शन में बाट लिया यह हम लोगों को एलेवन्थ में भी मिला है मैं तोड़ा साब फ्लैस्बैक जाके त्वेल्थ में इसको बता दे रहा हूं तो तीन पॉर्शन हम लोगों ने देख लिया अब हमें जूद देखना है यहां पर हमें जिसके बारे में जाना है हमें जिसको पढ़ना है वह हमारे पास है और गेनिक केमिस्ट्री के बारे में जानना है और डिटेल्स में जाते जानना है तो हम अब यहां की स्टार्ट करते हैं और गेनिक केमिस्ट्री और गेनिक केमिस्ट्री कार्वनिक रसाइं अब देखें कार्वनिक रसाइं तो कार्वनिक रसाइं अब क्या है आप लोगों ने 11 में भी देख रखा है मैं यहां पर 12 में थोड़ा सा बताऊंगा इन सौर्ट में कार्वनिक रसाइं यानि रसाइं सास्त्र की वैसी वरांच जिसमें कार्वन से संबंदित योगीकों के बारे में अध्यन किया जाए यान यानि और्गेलिक केमिस्ट्री और इसका जो सोर्स है इसका जो सोथ है वह मेनली लिविंग और्गेनिजम होता है यानि जो भी लिविंग और्गेनिजम है जो भी जीवित जीव है उनसे ही आप राप्त होता है इसलिए इसके सोर्स के बारे में ज्यादा बताया जाता है कि है मैं तो आप हमें देखना है और अब आते हैं और कीब देख़ रहा है नुमें प्रोधिर के वारे में इसके आएक बारे में अब हमें किया देखना है हमें 12 में देखना है तो अब मैं आप लोगों को स्टार्ट करने जा रहा हूं कितने चाप्टर हैं कहां से कितने नंबर के कोश्चन आएंगे तो उसको अब हम लोग देखने चलिए ध्यान दिने जाए हम लोगों को देखना है और गेनिक केमेस्ट्री कार्वानिक रसायन और किस क्लास कासी लेवल देखना है क्लास ट्वेल्ट क्लास क्लास ट्वेल्ट के में हमें जानना है तो आप हमें देखना है सबसे पहले महीं बताना चाहाँगा कि इसका सीlets जो पहले मैं आप लोगे को बता दे रहा हूं सी लेवर्स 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 ट्राइब तो पहला चाप्टर जो है जाप्टर फर्स्ट जो है वह है अपने पास है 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 लो एलकेंट कि एड़ कि है लो एलो एल्टेंट कि है लो एलकेंट हैंड है लो एलेटिवर्स वाज़्ण चाप्टर है मैं हिंदी में की निग दे रहा हूं है लो की एलो के का था ऐसे है लो एरिंस परस्ट चाप्टर है सेकेंड चाप्टर जो है अपने पास आ जाता है उसका नाम है एल्पोहल एथर एंड सीनो एल्पोहल एथरेंड फिनो जो थर्ड चाप्टर अपने पास आ जाता है इसको मैं हिंदी में लिख दे रहा हूँ एल्पोहल एथर तथा फिनो एल्पोहल एथर तथा फिनो कितने चाप्टर अपने पास आ गए दो थर्ड चाप्टर जो अपने पास है वह है अल्डी हाइट अल्डी हाइट अल्डी है अल्डी है अल्डी हाइट कीटो तथा कार्वाउग्जिलिक कार्वाउग्जिलिक अल्डी है तो कितने चाप्टर अपने पास आ गए दिन जो अपने पास फोर्थ चाप्टर है फोर्थ चाप्टर मैं यहां लिख दे रहा हूं फोर्थ चाप्टर जो है वह है कंपाउंड कंपाउंड कंटेन नाइट्रोजन कंपाउंड कंटेन नाइट्रोजन जिसको इंसोर्ट में हम लोग बोलते हैं में क्या बोलते हैं इंसोर्ट में में हिंदी में भी लिख दे रहा हूं इस चाप्टर का नाम क्या है एमी चीक है और जो अपने पास अब फिफ्ट चाप्टर है चाप्टर कौन सा है फिफ्ट वह है कि बायो मॉलिकुल्स क्या है बायो मॉलिकुल्स जिसको हिंदी में बोला जाता है जैवा अर्ड जो लास्ट सेकेंड चाप्टर जो है अपने पास शिक्स वह है पूलीमर क्या है अपने पास पूलीमर जिसको हिंदी में बोला जाता है बहुलक क्या बोला जाता है बहुलक एंड लास्ट चाप्टर इस सी आई ए दी यालि अगर इसको डिटेल्स में निखा जाया तो क्यमेस्ट्री क्यमेस्ट्री इन एवरी दे लाइफ यानि दैनिक जीवन में दैनिक जीवन में रशान तो स्टुडेंट हमारे पास 12 और गेली के कितने चाप्टर आगे सेवन जिसमें फ़र्स चाप्टर जो है है ऐलो एलकेण हैलो एरिंस सेकिंद चाप्टर जो है एल्कोहल इधरेंड फिनोल नमबर थर्ड जो है अल्दि हैड किटोन एंड कर्वाक्सिलिक एसिड नमबर फो जो है compound content nitrogen जिसको salt में बोला जाता है amine, 5 chapter जो है वहा है biomolecules जिसको हिंदी में बोला जाता है जयवालू, 6 जो है वहा है polymer जिसको हिंदी में बोला जाता है बहुलक और 7 जो है chemistry in everyday life, dhanic जीवन में रसा हैं तो यह अपने टोटल सिलेवस जो है वेल्ट में है और इन सब को एक एक करके बहुत ही डिटेल्स में जानेंगे हम लोग और बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे अब हम लोग देखते हैं कि एकजांग की पॉइंट अभी उसे कौन इंपोर्टेंट है यानि किस चाप्टर से कितने नंबर की कोश्चन हमारे बौड में एकजांग में आते हैं तो पहला जो है है एलो एंटेन एंड हैलो एरी इससे आते हैं चार नंबर के कोश्चन दूसरा जो है निबत दूसरा जो है एलकौहल, इधेरं, फिनोट इससे आपके पास सध्वन आते हैं चार नंबर के तीसरा अल्देहाइट, ते तोनी आंट केषिट इससे आपके पास liksom हूर चोजन आते हैं चौदा जो हैं telephone, कंपाउंड宪नि में इट्रोजन इससे आपके के पास पुस्चान रहता है और छो एम तेन नंबर की पुशह सकते हैंмент जिसमें पहला इंटी यह आपके पास है है सफे लुकियम में इससे आपके पास question पूछे जा सकते हैं चार नंबर के तो score के point of view से सबसे ज्यादा जो important हमारे पास unit है पूरे organic का वह है अल्टी हाइट की टोन एंड कर भॉक्स लिगे से इससे आपके पास कितने number की question आ सकते हैं छे number के फिर हमारे पास चौता unit है compound contain nitrogen पूछे जाएंगे बायो अधिको चार नंबर की question पूछे जाएंगे फिर आपके पास आ जाता है फॉलिवर तीन नंबर का आएगा फिर आपके पास लास्ट में आ जाता है chemistry in everyday life जिससे आपके पास तीन नंबर की question आएंगे तो चोटल 28 नंबर के और गेनिक रहेंगे आपके exam में चोई exam के point of view से बहुत important है और इसको जानना बहुत ज़रूरी है तो सबसे पहले आप mentally prepare हो जाएंगे कि organic मतलब कि अकुछ नहीं है हम लोग बेलकुल इसको जड़ में जाके पुढ़ेंगे और यह महसूस होना चाहिए मुझे पढ़ाने में भी आपको पढ़ने में भी कि यह कुछ नहीं है हमें इस पर जादा से जादा मेनद करना है और जो important reaction है उस पर आपको ज्यादा focus करन और पहला बात की reaction आपको ज्यादा टाइम तक तब याद रहेगा जब उसको आप रिटें में लिग के याद किजिए जब ही आपको टाइम में रहा है जी important reaction है copy और पेन उठाया उसको लिख लिए तो ऐसे जो आपके mind में reaction रहेंगे वह ज्यादा समय तक रहेंगे यह नही हमें इसको बार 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 लेके क्या करना है याद रखना है तो हम अब याद स्टार्ट करते हैं और गेनिक का पहला इनिक्ट हैलो एलकें और हैलो रेंज सबको आप राइट डाउन करते जाएए नोर्स में चलिए अब हम लोग जो और गेनिक के विश्ट्री है अपना त्वेल्द का सिलेवस का पहला इनिट इस्टार्ट करने जा रहा है उस पहले इनिट का नाम है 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 रो एलकेंड आलो एलकेंड़ एलो एलों सेंड रलो एलों से ऐलों से एलों से आलों से तरीन हेलो एलकेंस तथा हेलो एरेंज और यह जो है यह हमारे एक्जाम में कितले नंबर के पूछे जाते हैं चालू है एकन मैं किए हैं कि सबसे पहरे हम इसका देखते हैं और जैक्टिप्स के वारे में किंसके ऑप्जेक्टिप्स क्या क्या कि फ YOU सबसासि एक्सरसाइग पास इस चार्फ्टर रहा मारे पास इसमें हमें क्याоры ने हैं तो सबसे więले नंडे अग्ज़ेंते हैं इसके अप्जेक्टिश्पड अब्जेक्टिव्स है ponto सबसे पहले इसका देखा जाता है ईंट्रोडक्शन है हम लोग सबसे पहले इसका क्या देखेंगे इंट्रोडक्शन इत्रोड़क्शन परिचे इत्रोड़क्शन यादी परिचे उसके बाद हम लोग देखेंगे इसका क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन स क्लासिफिकेशन औफ हैलो यलकेंस एंड हैलो यरिंज च्लासिफिकेशन आप हेलो यलकेंस जिस को हिंदी में बौते हैं यह ऐसी का मैं खशी है इसके बाद हम लों देखेंगे ख़ेऊ कैले तौ कि इसका नाम केसी लिखा जाता है ख़ें फैसलि Juice को हिंदी बोला जाता है नाम कर कितना अब्जेक्टिफ शागए अपने पास तेन पहला इंट्रोडक्शन दूसरा क्लासिफिकेशन और हेलो एलकेंस और थर्ड जो है वह आगे आपने पास नौन क्लेचर इसके बाद जो आता है वह है नेचर आफ नेचर आफ सी एक्स बॉन्ड नेचर आफ सी एक्स बॉन्ड यानि सी एक्स बॉन्ड का या ऐसे लिख लेते हैं सी एक्स बंध का प्रक्रिदी फिर अपने पास इसके बाद आ जाता है प्रीपरेशन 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 ओफ हैलो एलकेंस एंड हैलो एरेंस प्रीपरेशन का मतलब क्या होता है प्रीपरेशन का मतलब होता है इसका निर्मान कैसे किया जाता है यानि इसको कैसे बनाया जाता है उसको इंग्रिश में क्या बला जाता है प्रीपरेशन और हिंदी में लिखा जा सकता है बीचरन क्या दिखा जाता है बीचरन यानि क्या होता है प्रीपरेशन यानि इसको लिख सकते हैं निर्मान क्या लिख सकते हैं निर्मान तो अभी अपने पास कीतने औजिक्टिप आ गए इन्ट्रोडेक्श्न क्लाशिफिकेशन नॉमक्लेशर नेचर आफ्र commissioner प्रीपरेशन आक्लोलिकन गैन फिर इसके बाद आ जाता है अपने पास इसके बाद क्राद जाता है अपने पास अ प्रोपर्टी या प्रोपर्टी लिख सकते हैं हम फिजिकल प्रोपर्टी जिसको हिंदी में बोलते हैं भौतिक गूर क्या बोलते हैं इस्टुडेंट भौतिक गूर फिर इसके बाद अब्जिक्टिस में अपने पास आ जाते हैं केमिकल प्रोपर्टी जिसको बोलते हैं रसाइनिक प्रशाइनिक गूर्ट पर इसके बाद अप्यक्टिप से हैं कर पूली है रोजन्स कंपाउंड पूली है रोजन्स कंपाउंड और राश्ट में इसका आ जाता है अप्ली केसी झाप्रवार्ण लाश्ट में क्या जाता है एपलीकेशन तो स्टुडेंट हम मुझने यहां पूरा चाप्टर का बनक कर लिया है कि इसमें क्या पढ़ना है अगर हैलेरेरें सहुम्न हैं पढ़ना है तो इसमें सबसे पहला हमारे पास है वह है इंट्रोड़क्शन यानि इस पूरे चाप्टर क्या पढ़ना है उसका परिषय क्या हुना हम और हम उसकी क्लासिफिकेशन है उसकी क्या सबस्क्राइब यह möglich क्लासिफिकेशन के सब्सक्राइब फिर हमारे पास आ जाता है नॉमनक्लेचर यानि जो भी हमारे पास हैलोजन से संबंदित एलकेन है या एलिन से यानि जिसको एलिफैटिक भी बोला जाता है और एरोमेटिक भी बोला जाता है तो अगर एलिफैटिक कंपाउंड में या एरोमेटिक कंपाउंड में हमारे पास हेलोजन जूड़ रहा है तो हम उसका नाम किलेचर करेंगे हम उसका नाम कैसे बिखेंगे साथारन में उसका नाम होगा और IPC इसके पत्ति में क्या नाम किसकी आंदर डिखेंगे कोछज फिर आवारे पास आजाता है नेचर आप सी इंडिकेट करता है एक बराबर हो जाता है है रोज़न एक्स बराबर क्या हो जाते हैं हैलोजन एटर यानि कार्वन के अंदर यानि मूल कार्वनिक योगिक यानि हैड्रोकार्वन हैड्रोकार्वन के अंदर कोई हैलोजन आके जूड रहा है तो उसका नाम कैसे लिखा जाएगा अगर जूड़ गया तो उसका नेचर क्या होगा वह कौन सा परभाव दिखायेगा कहा नेगेटिव होगा कहा पॉजिटिव होगा तो ये सब चीज़े हमें देखना है नेचर आप CX बॉंड के अंदर इसके बाद हम आ जाते हैं तो इसका परप्रपरटी क्या है या किस कलर का होता है इसका मेल्टिंग पोइंट क्या है इसका boiling point क्या होगा कि डैप और मुमेंट इसका क्या है तो यह हम देखेंगे physical property के अंदर फिर हमारे पास आ अधा है chemical properties रसाइने गुण क्या है यह यह से reaction कैसे करेगा यह अधार के साथ रेक्षम कैसे करेगा जिंग के साथ कैसा बेवार रहेगा इसका यह मेंटर यानि मैंगिस्याम के साथ कैसे reaction करेगा तो यह सब चीजें हमको देखना है chemical property के अंदर फिर हमारे पास आता है तो सब किसके इंतर आजाते हैं वहाँ पर हमें मिलेगा अनस्टेटिक के रूप में किये जाने वाला क्लोरोफार्म जिसका बहुत ही अहम जो हमारे पास मेडिसीन वगरा है तो कलोरोफार्म का वहाँ बहुत ही उपयोग होता है यहां पर हमें हैलोफार्म रियक्शन मिलेगा तो यह सब चीजें किसमें देखेंगे पुली हैलोजन के अंदर फिर लास्ट जो अपने पास है एप्लिकेशन यानि हैलोजन के क्या अप्लिकेशन है हम कहां इसको उचकर सकते है कि यह जैसे जो भी है हम इसमें जो भी कंपाउंड पढ़ेंगे नियुक्स का उमारे लॉय भाघ Cryoब में बहुत ही हो गाए जैसे अम लोगоме 6 करते हैं सबंद डिस इच्छांपुल्ड ओ क्यमिस्ट्रि मिच्ट्री है हम कप्डा यूज करते हैं दिस एक्जांपुल आफ पॉलीमर हम सूच पहनते हैं दिस एक्जांपुल आफ कमिस्ट्री तो यह सब चीजें हम कहां देखेंगे आप तो अभी हम देखा कि हैलो एलकेंग्स और हैलो एलिंग्स के अंदर हमें क्या देखने हैं कि तो पूरा बोर्ड पर लिखा हुआ है आप इसको नोट डाउन कर लिजिए फिर हम लोगागे पढ़ते हैं तो हम अब इसका देखने जा रहा है इंट्रूडक्स तो किसका इंट्रूडक्शन हमें देखना ए नियुक्त तो सबसे पहले हम लिखते हैं कि हेलो एलकेंस और हैलो एरीज यानि सब से ही अपस्ट है कि है लो अलकेंस क्या देखना है हमें है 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 लो अलकेंस यानि इसमें हम देखते हैं आप भी इसमें दिमाग लगा सकते हो पहला सब जुड़ा हुआ है किशेंा यह सामने पहला सब हेलो और दुसरा सब जुड़ा हुआ है अब हेलो का मतलब होता है है य है लुका मतलब होता है है लोजन कि या होता है स्टुडेंट हेलो का मतलब है लोजन एटम यानि है लोजन एटम और अलकेन अलकेन मतलब आप जानते हैं यह हाइड्रो कारबन है हाइड्रो कारबन अब हैलो मतलब क्या हमने लिखा है है यानि कोई भी है लोजन एटम अगर किसी अलकेन में जूड़ जाए कोई भी है लोजन एटम अगर किसी कहां जूड़ जाए अलकेन के अंदर जूड़ जाए तो वह क्या बन जाता है है यह जैसे हमने देखा अलकेन क्या देखा हमने अलकेन और इससे अगर हम अलकेन से एक हाइड्रोजन एटम को निकाल देते हैं क्या निकाल दिया हमने एक हाइड्रोजन एटम और उसके अस्ताम के मैंने जोड़ दिया एक हाइलोजन एटम यानि अलकेन के अंदर से हमने क्या निकाल दिया कि या एक हैड्रोजन एटम और उसके सांठ चुड़ दिया एक हेलोजन एटम यानि है लोजन करने के क्या मतलब होता है है और और तहां चुड़ा एलकेन के अंतर क्या बन गया है लुकिन स्टुडेंट क्या बन किया हमारे पास है लो इसको एक और सब्ग में बोला जाता है अलकाइल है लाइट क्या बोला जाता है अलकाइल है लाइट भी देखते हैं फॉर्मूला लगैन का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है सिए एस टूएंट प्लस 2 अगर इसमेश एक लिए निकाल दिया तो डूके जगहां हमारे पास क्या जायागा वाह और वान की जगह प्र जुड़ आयेगा है रोजल यानी एक है रोजल मैंने नीकाला और उसके अस्थान के क्या जोड़ दिया एक है रोज़ इस पास ऐा घंट जब अगया अलकाइल्स है राइलग्य कि क्या बन के आगया अलकाइल है याइट जिसको हम एक और लेंग्विज में लिख सकते हैं है खेलो कि यह लिख सकते हैं स्टुडेंट है लो एलके कि अब लोग देखते हैं कि हम लोग है कि सर्टिफाइड डेफिनिशन कैसे बता सकते हैं कि अगर आप से कोई पूछ रहा है कि आप बताओ तो आप उसको कैसे डिफाइंड करोगे तो आपको बताना है मैं बहुत ही इंसौल्ट में बता रहा हूं और बहुत ही ट्रेकली बता रहा हूं कि आपको सिधे बता देना है कि अगर किसी एलिफाइटिक कंपाउंड में किसमें एलिफाइटिक कंपाउंड अगर किसी एलिफैक्टिक कंपाउंड में कोई हैड्रोजन परमाणू हटता है रिप्लेस होता है और उस अस्थान पर अगर कोई हैलोजन जुड़ जाता है तो उस कंपाउंड को बोला जाता है है यानि यहीं से आपक समझते हैं कि यहां पर अपने पास क्या है एलिफैक्टिक कंपाउंड है और यहां से हैड्रोजन गया हुआ है यानद है उसको किसे ने रिप्लेस कि है खेलोजन के अंदर कि आ गया है है लोजन तो यह हमारे पास क्या गया खाल कि गए कि से लिप पास है कि से मिलर्ली कि सीमिलर ली अगर हम बात करते हैं हैलोरी इसका बात करते हैं हैलोरी इंज का तो सेम वहीं कंसेट है हमने क्या ले लिया अरेंज ले लिया है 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 कि यह लगा दिया है है जिटवच्ण चैंड फुरक्री क्या लगा दिया है जब दियें लिमने तो यहां क्या वहांकि इसट्यूद्ट है है हुप ओकय यहां तक क्लि bets हुआ तो एलेंट से एक हैट्रोजन जब रिप्लीष भॉआ तिसके त्वादें हमाले पास है टारे सबसे को जिसको क्या लोट सकते हैं है दो क्या लीकित सकते हैं अτί यडिक है ओर आण 7 ऊथिर्टन जैसे हमने है केल बनाया सब्सक्राइब किसका हो ज़ागा हैक यानि जब कि स्वैबर barrier एटंड या hydrogen किसी है रोजन एटम के द्वारा reduction होता है तो हमारे पास जक्या है उसकट हम पासदाव का बोलते हैं एरा आय हैल चाह전에 क्लेख repent जैसे माल जे हमारे पास aromatic compound कहने क्या मतलब क्या होता है बेंजीन रिंग क्या मतलब होता है बेंजीन रिंग तो बेंजीन रिंग का फुर्मूला हमारे पास क्या है C6 और H6 C6 और H6 अब इसमें से हमने एक hydrogen atom हटा दिया H और इसके साथ एक है hydrogen जोड़ दिया X अब देखें यहां पर ध्यान दिजी हमारे पास कितने hydrogen atom है 6 6 में से अगर यह कहां गया तो कितना बचा 5 यानि इसको हम लिख सकते हैं further C6 और H5 इंटू यहां पर क्या है कि हमने पास जोड़ गया X तो यह क्या हम गया Arial hydrogen तो यह क्या ह है यह हमारे पास इंट्रोड़क्शन है हेलो एलकें का और हेलो एरेंस का हमने हेलो एलकेंस भी बनाया है यह आसा करता हूं कि इससे आप असान तरीका और नहीं हो सकता और इसको आप लोग राट डाउं कर लिजिए अपने कॉंपी के अंदर एक दूए इसका बता दे रहा और यह बन गया CH3 और इसके साथ आपके क्या जून गया एक है है ऑलो एलकें क्या बन गया है है जो कि इसको आइप कर लिजिए तो हम लोग उने इंट्रोड़क्शन में देखा है कि अड है लो एरेंस ईप सो मैं यह आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा अब जो वी इसके प्रॉब्लेम हैं आप लोग देखो किताब से और उसको लगाईए जहां प्रॉब्लेम हो रहा है एक वार थेयोरी देख लिजिए फिर एट्एम्ट कीजिए फिर एटेम्ट कीजिए और स जो भी आपके पास प्रॉब्लेम आएगा उसको किताब से देखिए और पढ़िए उसको आप मैं आज के लेक्षर में इतना ही पर एंड करता हूं फिर नेक्ष्ट लेक्षर के लिए हमारे साथ आप लोग जुड़े रहें इंसालला बहुत चीजे सिखने को मिलेगी बहुत कंसेप्ट भी मिलेगा और मैं यह आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा सो सेफ रही है घर पे और घर से बैठे बैठे प्रिपरेशन कीजिए कि सोशाल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए और अपने परिवार के सांथ बने रहें थैंक्यू अल्दा बेस्ट